madhya pradesh के राजनीतिक गलियारों में महाराष्ट्र से आई बिकाऊ बच्चों की खबर ने सनसनी फैला दी है। इसको लेकर अब सियासत तेज होती नजर आ रही है। पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर दलितों और आदिवासियों के प्रति सरकार की जवाबदेही को लेकर सवाल किया। जीतू पटवारी ने पत्र में लिखा कि महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर के कांजनवाड़ी क्षेत्र में बच्चे बिकाऊ हैं। कीमत भी केवल पच्चीस हजार रुपये। ये सभी बच्चे madhya pradesh के खंडवा जिले से मजदूरी करने महाराष्ट्र गए आदिवासी परिवारों के हैं। ज्यादा पैसे के लिए खंडवा के मुंदी क्षेत्र के 11 गांव के आदिवासी परिवार सहित महाराष्ट्र और गुजरात का रुख कर तो रहे हैं, लेकिन तंगहाली ऐसी है कि इन्हें अपने बच्चे तक बेचने पड़ रहे हैं। इस प्रमाणिक खुलासे से एक बार फिर साबित हो गया है कि madhya pradesh का दलित और आदिवासी समुदाय गरीब, पीड़ित और शोषित है। भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ी सरकारी योजनाओं का लाभ भी उसे नहीं मिल रहा है। गरीबों को निःशुल्क राशन की व्यवस्था भी सबूत के साथ सामने आई इस खुलासे में संदेह में आ गई है।